घर के कामों के बीच में थोड़ा वक्त अगर हम हमारे लिए निकालते हैं तो सबको ही अच्छा लगता है। ऐसे ही कुछ कमाल के यूजफुल टिप मैं आपको बताती रहती हूँ जो आपकी लाइफ को तो आसान करते ही हैं, आपके घर और किचन की लाइफ में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। ऐसे ही कमाल की यूजफुल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला यूजफुल टिप मेरा कैंडल से जुड़ा हुआ है। इस तरह की कैंडल का इस्तेमाल हर घर में किया जाता है। अब क्या होता है, जिस भी सरफेस पे हम इसे लगाते हैं, थोड़ा सा टपकाते हैं, उसके बाद में लगा देते हैं, काफ़ी सारा टपक टपक के जो भी सरफेस पे हमने रखा है वो सरफेस गंदी हो जाती है। ये तो टाइल्स वाला एरिया है तो यहाँ पे चाकू लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से निकल भी जाएगा। बहुत बार ऐसी सरफेस होती है, वुडन सरफेस हो सकती है या ग्लास सरफेस हो सकती है, जहाँ पर हम चाकू नहीं चला सकते। इसे क्लीन करने के लिए आप कोई सा भी पेपर ले लीजिए। Normal paper, newspaper, tissue paper, जो भी है वो रख लीजिए। इसके बाद में प्रेस को गर्म कर दीजिए और इस तरीके से बस चला दीजिएगा। ये जितनी भी मोम है ना सरफेस के ऊपर, ये पिघल जाती है। पिघलने के बाद आप आराम से इस तरीके से वाइप करोगे, ये सारी की सारी बाहर आ जाएगी। मोमबत्ती निकालने के लिए या जो बचा हुआ पार्ट है उसे निकालने के लिए आप पेपर और प्रेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। हेयर ड्रायर का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपने जो कैंडल है या जो बचा हुआ मोम है उसको पिघलाना ही है। अगला यूजफुल हैक मेरा लोहे के बर्तनों से जुड़ा हुआ है। अभी आप जो बर्तन देख रहे हो, पाँच मिनट पहले ही मैंने इसे क्लीन किया है, कोई बहुत ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, पर आप बर्तनों की हालत देख सकते हो, ये बहुत ज्यादा गंदे हो गए हैं या ऐसे हो गए हैं जिसे सालों से साफ नहीं किए हैं। क्या ये चीज आपके साथ भी होती है? सबके साथ होती है अगर लोहे का बर्तन यूज करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, बर्तन को धो लेने के बाद में कपड़े से वाइप कर दीजिएगा। इसके ऊपर पानी नहीं होना चाहिए, पर बहुत बार ऐसा होता है कि पानी के बाद भी इस पे जंग आ जाती है, क्योंकि पानी खारा हो सकता है या पानी जो होता है वो बहुत ज्यादा हार्ड होता है, जिसकी वजह से भी इस तरह के निशान लोहे पे बनते हैं। तो आपने क्या करना है, लेना है सरसों का तेल। आपके पास अगर कुकिंग ऑयल किचन में अवेलेबल है तो वो भी आप ले सकते हो। तीन चार ड्रॉप लगेगा, बहुत ज्यादा नहीं लगता है। एक टिश्यू पेपर या कोई कॉटन कपड़ा लीजिए और हल्के से वाइप कर दीजिए। यहाँ आपने तेल का सिर्फ एक पतली सी लेयर बनानी है, एक्स्ट्रा जितना तेल है वो सारा निकाल लेना है। अगर इस पे तेल रहेगा तो इस पे एक चिपचिपी लेयर हो जाती है, इसलिए कोशिश कीजिएगा आपने तेल सिर्फ दो से तीन बूंद लेना है और वो भी हमें पूरी तरीके से हटा देना है। बस एक पतली सी परत या जो कोटिंग होती है वही आपने रखना है। इससे क्या होगा, इस पे जंग नहीं लगेगा। अब भले आप इसे छह महीने बाद यूज करें। ऐसा ही कमाल का यूजफुल हैक मेरा सौंफ और गुड़ से जुड़ा हुआ है। ये दो चीजें आपके घर में है तो आपको बाहर से कोई दवाई लेने की जरूरत नहीं है। बस लेने का तरीका ये है कि जब भी आप खाना खा लेते हैं उसके बाद में एक चम्मच आपने सौंफ लेना है और उतनी ही क्वांटिटी में आपने गुड़ लेना है। अगर आपने पहले कभी नहीं खाया है तो हो सकता है आप इसे ना खा पाए, तो मैं आगे आपको बताऊंगी कैसे लेना है। पर अगर आप ये लेते हो तो आपको डाइजेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ना अपच होगी, ना गैस होगी, ना ही पेट में भारीपन महसूस होगा। अगर आप इसे डायरेक्ट नहीं कंज्यूम कर पाते हैं, खाने में आपको दिक्कत होती है, वैसे तो इसे चबा के ही खाना चाहिए, चबा के खाने से ज्यादा असर होता है, पर अगर आप नहीं खा पाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। जो गुड़ है एक चम्मच या डेढ़ चम्मच, जितना आपको मीठा पसंद है उतना आप ले लीजिएगा।
इस तरीके से कट कर लीजिएगा, एक तपेली या बर्तन लीजिएगा, उसमें आपने डाल लेना है। इसके बाद में जो सौंफ है ये भी आपने डालना है। अगर आपको ज्यादा ही दिक्कत हो रही है पेट से जुड़ी हुई तो आप ना यहाँ पर चार से पांच लौंग भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इसे आप पकाइए, ठंडा कीजिए, पांच मिनट मीडियम फ्लेम पर रखिए और उसके बाद में पी लीजिए। आपके पेट से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याओं के हल हो जाएंगे। ऐसा ही कमाल का यूजफुल टिप मेरा दिवाली से जुड़ा हुआ है। देखिए अभी दिवाली आ रही है, बहुत सारे फेस्टिवल सीजन आ रहे हैं, तो देखिए Cleaning करने के लिए हर कोई पूछ रहा था कि एक कोई खास ऐसी होम रेमेडी बताए कि एक ही बार में अच्छे से काम करे और हमें बिल्कुल भी स्क्रबिंग ना करनी पड़े। तो आपने लेना है दो चम्मच इतना हैंड वॉश, दो चम्मच इतना व्हाइट विनेगर। आप किचन काउंटर क्लीन कर रहे हो तो दो चम्मच यहाँ पर डिश जेल लेंगे और अगर आप फ्लोर क्लीन कर रहे हो तो यहाँ पर दो चम्मच इतना हमें हार्पिक लेना है। तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करना है। अब मैं आपको बताती हूँ किचन सिंक के एरिया को। ये जो नीचे वाला जगह होता है ये बहुत कम क्लीन करने में आता है, क्लीन कर भी ले तो यहाँ पर काफी सारी गंदगी इकट्ठा हो जाती है। धीरे धीरे करके इतनी गाढ़ी गंदगी हो जाती है कि जो कि नॉर्मल नहीं निकलती है। यहाँ डेली Cleaning होती है, ऐसा नहीं कि होती नहीं है। इसके बाद भी आप देख सकते हो बहुत सारे दाग धब्बे हैं, ये पानी के हो सकते हैं या बहुत सारे डस्ट के हो सकते हैं। तो इसे क्लीन करने के लिए बस आपने ये सॉल्यूशन बनाना है और डाल दीजिए। डालने के बाद में हल्के से बस फैला दीजिए। आपको स्क्रबिंग करना पसंद नहीं है, Cleaning करना नहीं पसंद है तो ये बिल्कुल बेस्ट रेमेडी है। बस आपने डाल के फैला देना है। पानी वाला झाड़ू ले लीजिए, इस तरह का ब्रश ले लीजिए। इसके बाद में बस आपने सरफेस को छोड़ देना है और कुछ नहीं करना है। इसके बाद में आप नॉर्मल कोई कपड़ा ले लीजिए या पानी से इसे साफ कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी ये रेमेडी, मैंने इसे करके देखा है, बहुत अच्छे से ये Cleaning करती है। बस कोशिश कीजिएगा कि आप अगर किचन काउंटर पे इसे यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर हार्पिक आपने ऐड नहीं करना है, डिश जेल या बर्तन धोने का जो साबुन है या सर्फ है वो इस्तेमाल करना है, क्योंकि हार्पिक का सिर्फ फ्लोर क्लीनर के लिए आप इस्तेमाल करें, किचन काउंटर क्लीन करने के लिए इस्तेमाल ना करें। बस इसे एक कपड़े से वाइप किया है मैंने, यहाँ कोई पानी से धोया नहीं है, पर हाँ जहां जहां मैंने हार्पिक लगाया था वो जगह बहुत अच्छे से क्लीन हो गई है। फर्क आप देख सकते हो, जिस एरिया में मैंने हार्पिक डाला है वो टाइल्स क्लीन है और जो साइड वाला हिस्सा आप देख सकते हो काला काला, अभी यहाँ हार्पिक नहीं डाला है। रिजल्ट आपके सामने है, इसे ट्राई आउट करें और अपने घर को अच्छे से क्लीन करें। ऐसा ही कमाल का यूजफुल हैक मेरा प्याज से जुड़ा हुआ है। देखिए प्याज को दो तरीके से काटा जाता है। एक तरीका मैं आपको बताती हूँ, ये मेरा तरीका है, मैं नॉर्मल प्याज को इसी तरीके से काटती हूँ। नीचे की तरफ हम चाकू को चलाते हैं। एक तो ये तरीका होता है प्याज को काटने का। प्याज आप कैसे भी काटें, प्याज को जब हम काटते हैं तो प्याज का थोड़ा बहुत रस हमारे हाथों में लगता है। एक और दूसरा तरीका बताती हूँ मैं आपको। प्याज को कुछ लोग इस तरीके से भी काटते हैं। तो देखिए इसमें क्या होता है कि हमारे हाथों में प्याज लगता है, लहसुन भी हो सकता है, अदरक भी हो सकता है। जब ये हमारे हाथों में लगता है तो इसकी स्मेल इतनी ज्यादा स्ट्रांग होती है कि हाथ धोने के बाद भी नहीं जाती है।
अगर आपके साथ भी ये होता है और आप चाहते हो कि बिना हैंड वॉश किए हुए इस स्मेल को हम हटा लें, क्योंकि किचन के काम है, वो कंटिन्यू हमारे चलते हैं तो एक चम्मच हमेशा साथ में रखिएगा। स्टील वाला चम्मच रखिएगा, हाथों को बस आपने इस तरीके से चलाना है, क्योंकि हर बार हम किचन में बार बार हैंड वॉश करने के लिए बाहर नहीं जा सकते पर हाँ अगर ये चम्मच है तो अदरक, प्याज, लहसुन की जो स्मेल है उसे हटाने के लिए आप इन स्पून का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद में आपने इसे खाने में इस्तेमाल नहीं करना है, किचन सिंक में डाल दीजिएगा, धोइएगा, उसके बाद में इस्तेमाल करें। पर हाँ प्याज काटने के बाद में ये जो स्टील की चम्मच होती है या कोई सा भी स्टील का बर्तन बहुत बढ़िया से काम करता है, बिना हैंड वॉश के भी जो हाथों में से स्मेल है वो निकल जाती है। यकीन ना हो तो करके देखिएगा। चलिए देख लेते हैं एक और कमाल का यूजफुल टिप। हमारे घर में ना पॉलिथीन बहुत सारी निकलती है। अब दिवाली आने वाली है और हर कोई अपने घर की Cleaning कर रही है। अभी आप देख सकते हो मेरा जो किचन काउंटर है वो मैंने क्लीन किया है। देखने में आपको भी लग रहा होगा कि ये क्लीन है। डेली इतनी Cleaning तो मैं करती ही हूँ दिन में दो बार, ठीक है। इसके बाद भी क्या पता है कि किचन गंदा रहता है कैसे, चले आज दिखाती हूँ। अभी मैं यहाँ से ये गैस स्टोव जो है इसे हटा रही हूँ। अब जो इसके पीछे वाला एरिया है इसे कितना भी क्लीन क्यों ना कर ले, इसे डीप क्लीन करना बहुत जरूरी है। अगर आपके पास इस तरह के ब्रश हैं तो यूज कीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं और भी तरीके आपको बताऊंगी। नॉर्मल जो टूथब्रश होता है इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। क्लीन करने के लिए सबसे बेस्ट जो तरीका मुझे लगता है किचन काउंटर के लिए वो बर्तन लिक्विड है, क्योंकि बर्तन लिक्विड हर तरह की चिकनाई को हटा देता है। अगर आप यहाँ बर्तन लिक्विड नहीं यूज करना चाहते हैं तो आप हैंड वॉश का भी यूज कर सकते हैं। Cleaning तो होती है, ऊपर से किचन में से बहुत अच्छी महक आती है। ये जो गैस स्टोव के पीछे वाला एरिया होता है, देखिए Cleaning करने के बाद भी अभी आप देख सकते हो इस पे कुछ दाग धब्बे हैं। आप क्लीन करने के बाद भी अगर इस तरह के दाग धब्बे रहते हैं तो ये धीरे धीरे बढ़कर बहुत ज्यादा हो जाते हैं। गैस स्टोव के पीछे धीरे धीरे करके काफी सारी गंदगी इकट्ठा हो जाती है जो नॉर्मल आंखों से हमें दिखाई नहीं देती है। पर अगर आप एक महीने की एंडिंग में डीप Cleaning करते होंगे तो आप भी जानते होंगे कि यहाँ काफी सारी गंदगी होती है। नॉर्मल मैंने बर्तन लिक्विड लिया है, ये मेरे पास एक ब्रश है, इससे मैं Cleaning कर रही हूँ ताकि थोड़ी सी आसानी हो। अगर आपके पास नहीं है तो मैं आइडिया आपको जरूर बताऊंगी। पहले अच्छे से यहाँ स्क्रबिंग कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि यहाँ पर से कितनी ज्यादा गंदगी बाहर आई है। वैसे तो मैं हर पंद्रह दिन के अंदर ये डीप Cleaning करती हूँ, इसलिए यहाँ ज्यादा गंदगी नहीं है। तो कोशिश करिएगा कि इस दिवाली पूरे घर को तो आप क्लीन करेंगे ही, आपके जो गैस काउंटर के पीछे वाला एरिया है उसे इस तरीके से क्लीन करें। यहाँ ब्रश का हेल्प लिया है, टाइल्स के बीच में जो कॉर्नर वाली जगह होती है इसको भी मैंने क्लीन किया है। जो कपड़ा मैंने लिया है ये रेड कलर का है, फिर भी आप देख सकते हो काफी सारा जो डस्ट गंदगी है वो निकलता है। हम रोटी बनाते हैं, दाल चावल बनाते हैं, काफी सारा तेल का काम करते हैं किचन काउंटर पे, तो धीरे धीरे करके ये जो कॉर्नर होते हैं ना यहाँ पे बहुत सारी गंदगी इकट्ठा हो जाती है। जैसे मैंने कहा अगर आपके पास इस तरह का कोई ब्रश नहीं है तो कोई बात नहीं है, मत चिंता कीजिए। एक और तरीका मैं आपको बता रही हूँ, मिसिंग जुराब तो होगा, खराब सा कोई सा भी आप कंघा ले लीजिएगा, इसमें आपने इस तरीके से पहना देना है। ये जो जुराब है आपने इसे पानी से भिगा लेना है। इसके बाद में जैसे मैंने कहा आपके पास हैंड वॉश है या बर्तन लिक्विड है, जो भी अवेलेबल है वो इसके ऊपर थोड़ा सा डाल दीजिएगा। और ये जितनी भी साइड कॉर्नर वाली जगह है ना यहाँ पर आप हल्के हल्के से चलाइएगा। ये बिल्कुल ब्रश की तरह काम करेगा, जितना भी गंदगी है सारा आपको उठा के दे देगा। जैसे कि मैं यहाँ हल्के से बस चला रही हूँ और मुझे दिखा कि हाँ यहाँ पर काफ़ी सारी गंदगी है। ये कॉर्नर हमेशा ना हमारे घर में छूट जाते हैं, कितनी भी हम Cleaning कर लें और रोज हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम हर घर के कोने को डीप क्लीन करें। जब हमारे पास टाइम है तब आप इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करें। दिवाली तो आ ही रही है तो आप इसे ज़रूर अप्लाई करें। जुराब आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया है, कॉन्ग आप निकाल लीजिएगा। उसके बाद में चाहे तो आप इस जुराब को धो के यूज़ करें, नहीं तो आप डायरेक्ट इसे डस्टबिन में डाल सकते हैं। देख लेते हैं आज का अगला यूजफुल हैक। फेस्टिवल सीजन आ रहे हैं, हर महिलाएँ ना साड़ी के साथ ब्लाउज भी कैरी करती है, तो हम ना इसे सिलवाने के लिए देते हैं। पर आज के टाइम पे जो भी साड़ियाँ आ रही है ना, उनके साथ जो ब्लाउज आते हैं, उस कपड़े की क्वालिटी कह लीजिए या जो उसका कपड़ा है वो कुछ इस तरीके का होता है कि उसमें काफी सारी ना इस तरह की सिलवटें आती है। अगर आप ही अपना ब्लाउज सिलवाने के लिए दर्जी को दे रहे हैं तो कोशिश करिएगा कि आप ये ब्लाउज का जो कपड़ा है ये ऐसे आपने नहीं देना है। ये हमारे साड़ी के साथ हमें मिलता है। अगर आप ऐसे ही दोगे ना तो देखिए वो है ना, इसे प्रेस करने का आपसे पैसा मांगेंगे क्योंकि वो डायरेक्ट नहीं सिलते हैं। इससे क्या होता है, जो ब्लाउज की फिटिंग है वो खराब आती है। तो घर बैठे आप क्या कीजिए, एक कॉटन का दुपट्टा लीजिए, जो ब्लाउज पीस है उसे नीचे रखिए और इसे प्रेस करिए। इसके बाद में आप सिलवाने के लिए दीजिए, यहीं पर आपके 30 से 40 रुपए बच जाएँगे। पैसा बहुत कम है पर हाँ ये आपकी बचत जरूर करता है। तो अभी आप फेस्टिवल सीजन में ब्लाउज सिलवाने जा रही हैं तो ये वाला हैक अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि अभी के टाइम पे जितनी भी साड़ियां हैं उसका जो ब्लाउज का कपड़ा है वो काफी ज्यादा श्रिंक होता है, तो उसे पहले आप ठीक करें, इसके बाद सिलवाने के लिए दें। ऐसा ही अगला यूजफुल हैक मेरा अगरबत्ती से जुड़ा हुआ है। ये जो अगरबत्ती होती है बहुत ज्यादा खुशबूदार होती है, तो हम चाहते हैं ना कि ऐसी खुशबू हमेशा घर में रहे, पर 24 घंटे तो हम अगरबत्ती नहीं जला सकते हैं। पर हाँ, एक हैक है जो अप्लाई हम कर सकते हैं, जिससे जहां भी हम इसे रखेंगे ना वहां पर 24 घंटे आपको स्मेल या खुशबू आएगी। कैसे? तो देखिए, अगरबत्ती का एक पॉलिथीन खाली हो चुका था। इसकी खुशबू इतनी बढ़िया होती है कि जब भी आप इसे हाथ लगाते हो ना तब इसमें से एक अच्छी गुड स्मेल आती है। तो यहाँ पर मैंने ये पॉलिथीन को मैं कभी नहीं फेंकती हूँ, मैं यूज करके बता रही हूँ, आप भी इसे इस्तेमाल कीजिएगा। अगली बार आप कभी भी अगरबत्ती की पॉलिथीन को नहीं फेंकेंगे। इसे फोल्ड करना है आपने तीन से चार बार, सीजर से यहाँ पर कट लगाना है। मैं और छोटे कट लगाऊंगी, आप चाहे तो पूरी पॉलिथीन का इस्तेमाल करें या इस तरीके से कट कर ले, बिल्कुल आप पे डिपेंड है कि आप इसका यूज कैसे करना चाहते हैं। मैं बस आपको यहाँ एक आइडिया बता रही हूँ कि मैंने पॉलिथीन को कट कर लिया है। इसके बाद में आप क्या करेंगे, जो हमारा वार्डरोब होता है या कोई भी ऐसा सामान जो बहुत टाइम के लिए हम रखे हुए हैं और उसमें से जो एक सीलन वाली स्मेल आती है, उसके लिए ये हैक बहुत अच्छे से काम करता है। आप साड़ी वगैरह रखते हो, बेडशीट वगैरह रखते हो, तो जहां भी आप रख रहे हो ना उनके बीच में आप इसे रख दीजिएगा। एक बहुत अच्छी सी खुशबू रहेगी जो कि अगरबत्ती की होती है। ये मैं किचन डस्टर के बीच में रख रही हूँ क्योंकि हम कितना ही क्लीन क्यों ना कर ले, इसमें से एक ऑयल वाली स्मेल आती है। उसे हटाने के लिए मैं इस अगरबत्ती के खाली जो पॉलिथीन होती है इसका इस्तेमाल करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप इसे एक बार जरूर ट्राई आउट करेंगे, करके देखिएगा, यकीन मानिए आप कभी पॉलिथीन को नहीं फेंकेंगे।
ऐसा ही अगला यूजफुल हैक मेरा दिवाली फेस्टिवल सीजन से जुड़ा हुआ है। आप चाहें तो तब अप्लाई कीजिए या डेली लाइफ में जब आपको इमरजेंसी लगे तब भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। एक छोटा सा मैंने फॉइल पेपर का टुकड़ा लिया है, तीन फोल्ड किए हैं। इसके बाद में कोई इस तरह का बोतल ले लीजिएगा। मेरे पास ये दवाई का बोतल है, इसलिए मैं इस पे करके आपको दिखा रही हूँ। आपने ना इस तरीके से यहाँ पे फोल्ड करना है। अगर आप ये दवाई कहीं बाहर ले जा रहे हो तो इससे दवाई लीकेज नहीं होगी। एक तो ये तरीका है। दूसरा, अब हमने इसके ऊपर फॉइल पेपर इस तरीके से कवर किया है या इस तरीके से एक शेप लिया है। अब इसको ना हल्के से हम निकालेंगे। ये देखिए, जैसे ही हम निकालेंगे, देखिए ये एक दिए की साइज का बन जाएगा। चाहे तो आप सीजर की हेल्प से इसे कट कर लीजिएगा। मैंने कट किया है ताकि ये थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे। इसके बाद में आप इसमें ऑयल डालिएगा। इसके बाद एक बाती लीजिएगा। अब आपका जो टेम्परेरी दिया है वो बन के रेडी है। इमरजेंसी में बहुत बार होता है हमें दिया टाइम पे नहीं मिलता है जब हमारे घर में लाइट वगैरह चल जाती है। तो ये रहा फॉइल पेपर का जो छोटा सा टुकड़ा है, ये आपका दिया बनाने में काम करेगा। चाहे तो आप इसे दिवाली में यूज भी कर सकते हो, देखने में भी काफी अच्छा लगता है। एल्यूमिनियम फॉइल पेपर का है तो इससे ना लाइट रिफ्लेक्ट होती है और ये बहुत अच्छे से शाइन करता है। इस तरह के शैम्पू का सेशे आप यूज करते हैं क्या, या इस तरह के पाउच में कुछ भी सामान आप इस्तेमाल करते हो तो देखिए आपको भी ये दिक्कत जरूर होती होगी जब इसमें से हम थोड़ा सा निकाल लेते हैं। जैसे इस शैम्पू में से मैंने थोड़ा सा शैम्पू निकाला है, थोड़ा सा इसके अंदर बाकी है। अब अगर इसे हम रखते हैं या इस सेशे में जो भी सामान आता है इस तरह के पैकेट में, ठीक है, उन सब के बारे में मैं बात कर रही हूँ, तो आप ना इसे अगर रखोगे तो ये थोड़ा सा ना बहने लग जाता है, हमें ये अगली बार इस्तेमाल में आता ही नहीं है। तब आप क्लोथ क्लिप का इस्तेमाल कर सकते हो। आपने क्या करना है, क्लोथ क्लिप को इस तरीके से लगाना है और इसे रख दीजिएगा। ये स्टैंड बाय हो जाएगा, खड़ा हो जाएगा और ये बिल्कुल भी हिलेगा नहीं। जब तक आप इसे हिलाओगे नहीं ये खुद से हिलेगा नहीं। इस तरह के ना टमाटो केचप भी आते हैं, उसके लिए भी आप इस टिप को यूज कर सकते हो और इस तरह के शैम्पू के जो शीशे हैं इसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। क्लोथ क्लिप का इस्तेमाल करें और आपका ये जो बचा हुआ थोड़ा सा शैम्पू है या थोड़ा सा जो सॉस इस तरह के पैकेट में आता है, आप उसका दूसरी टाइम इस्तेमाल कर पाओगे। आड़ा रख दोगे तो वो इस्तेमाल में भी नहीं आएगा और खराब हो जाएगा। ऐसा ही कमाल का यूजफुल टिप देख लेते हैं। हम महिलाएं जब भी साड़ी पहनती है पिन का इस्तेमाल जरूर करती है। बहुत छोटे बच्चे हैं तो बच्चे क्या करते हैं, हमारी साड़ी खींचते हैं, जिसकी वजह से ये जो पीन है इसी के अंदर अटक के रह जाती है। बहुत बार होता है और बहुत बार तो हमारी साड़ियां खराब हो जाती है। अगर आपके पास कोई मोती वगैरह नहीं है टाइम पे तो आप ये न्यूज़पेपर या नॉर्मल कोई सा पेपर है उसका टिप भी ट्राई आउट कर सकते हैं। मैंने इसे करके देखा है, आपकी साड़ी बिल्कुल सेफ रहेगी। ये इमरजेंसी के लिए आप इसे जरूर यूज करें। एक पेपर लेना है, कोई सा ही पेपर आप ले सकते हो। दो से तीन बार इस तरीके से फोल्डिंग कर लीजिएगा। इसके बाद में जो भी आपकी सेफ्टी पिन है वो इसके अंदर आप डाल सकते हो। ये देखिए, जैसे मैं आपको डाल के दिखा रही हूँ, आराम से चली जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है कि जाएगी नहीं। चाहे तो आप एक दो फोल्ड में भी काम चला सकते हो। मैंने तीन बार किया था। अब इसके बाद में मुझे लग रहा है थोड़ा सा बड़ा है तो मैंने सीजर की हेल्प से इसको सर्कल फॉर्म में कट कर लिया है। यहाँ ना आप बिंदी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके पास मोती नहीं है तो बिंदी भी चलेगा और बिंदी भी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, पेपर तो हर घर में होता है, इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। इस तरीके से बस सेफ्टी पिन में लगाना है, आप साड़ी में लगा लीजिए। आप बच्चा कितना भी खींचे या गलती से आप के हाथ से क्यों ना खींचने में आ जाए। ये जो साड़ी है या जो ब्लाउज है, ये बिल्कुल भी फटेगा नहीं। देख लेते हैं ऐसे ही कमाल का यूजफुल है। मेरे पास एक खाली एम्प्टी बोतल है। अब मैं इसका क्या यूज करूँगी, जो भी यूज मैं आपको बताऊँगी। यकीन मानिए जो भी सामान आप इसके अंदर रखोगे सालों साल पड़ा रहेगा, बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। पर होता ऐसा है कि बहुत बार ना सामान कुछ ऐसा होता है कि वो इसके अंदर जा नहीं पाता है। इसके लिए ये हैक है, आप नाइफ गर्म कीजिए, ऊपर की तरफ से आप इस तरीके से पकड़िए, नीचे की तरफ आप इसे कट करते आइए। ध्यान रखिएगा चाकू गर्म होता है तो थोड़ी सी सावधानी रखें। देखिए थोड़ा सा ही मेरा ध्यान भटका और ये एकदम हाथ में कट लगने वाला था, तो थोड़ा सा ध्यान रखते हुए आप इस काम को कीजिएगा। और आपने इसे खोलना है, ये देखिए जैसे मैंने आपको खोल के दिखाया है। हमारे घर में ऐसा बहुत सारा सामान होता है जो कि डेली इस्तेमाल नहीं होता है, कभी दो महीने की गैप में, कभी छह महीने, या कभी कभार तो वो सालों साल पड़ा रहता है। पर अगर खुला रहेगा तो देखिए डस्ट लगेगी, डस्ट लगेगी वजह से उसमें जंग आएगा और वो खराब हो जाएगा। ऐसा ही कुछ सामान है मेरे पास ये हार्डवेयर का, ये डेली इस्तेमाल नहीं होता है। जब कुछ इमरजेंसी होती है या कोई गाड़ी वगैरह खराब होती है या कुछ काम निकलता है तभी यूज में आता है, अदरवाइज ना ये खुला ही पड़ा रहता है, जिसकी वजह से ना ये डस्ट काफी ज्यादा लग जाता है, काफी बार जंग आ जाता है और खराब हो जाता है। तो इस तरह के जो भी सामान है आपके पास, उन्हें रखने के लिए आप इन बोतल का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने ये वाले हार्डवेयर का सामान बताया है, आपके पास कुछ और भी हो सकता है, उन सबको रखने के लिए आप इस बोतल का इस तरीके से इस्तेमाल करें। बेकार बोतल का भी इस्तेमाल हो जाएगा। ये बोतल सालों साल खराब नहीं होती क्योंकि ये प्लास्टिक की बनी होती है। हाँ, महिलाओं के पास क्लेचर जरूर होते हैं। क्लेचर टूट जाता है तो क्या करते हो, क्या डस्टबिन में फेंक देते हो? आज से आप बिल्कुल नहीं फेंकोगे। ये जो क्लेचर है इसका आधा पार्ट टूट चुका है और आधा कुछ इस तरीके से बचा हुआ है। अब इस बचे हुए पार्ट में आप देख सकते हो थोड़ी सी ना जगह है, यहाँ पर ना हम डबल टेप का यूज करेंगे। डबल टेप लेना है आपने, कट कर लेना है और इसके बाद में ये जो बचा हुआ क्लेचर का पार्ट है ना, ये बहुत अच्छे से आपके लिए एक छोटा सा हैंगिंग जैसा बन के रेडी हो जाएगा। बिल्कुल देखते रहिएगा, छोटा सा ही आइडिया है पर सच्ची में बहुत ज्यादा काम आता है। मैंने इसे यूज के करके देखा और मुझे नहीं लगा था ये सच्ची में इतना ज्यादा काम आएगा, पर जब मैंने इसे बनाया तो मुझे भी लगा कि वाह यार, ये तो कितनी बढ़िया चीज है, इसमें काफी सारा सामान हमारा आ सकता है। तो डबल टेप इस तरीके से लगा दीजिएगा। इसके बाद में इसका जो ये पेपर है ये निकाल देना है। अब आप इसे वुडन फर्नीचर पे चिपकाइए, वॉल पे चिपकाइए, इस तरीके से टाइल्स पे चिपकाइए, ये सब जगह चिपक जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसे चिपकाने के बाद आप इस पे बहुत सारी छोटी-छोटी चीजों का हैंग कर सकते हैं, जैसे कि हमारी मालाएँ होती है, बहुत सारे हमारे कार्ड होते हैं, चाबी वगैरह होती है। मैं इसका किचन में इस्तेमाल करके आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने ब्रश को हैंग करके बताया है और आराम से इसमें और भी चीजें आ सकती है, क्योंकि इसमें आप देख सकते हो पांच ऐसे हुक जैसे बने हुए हैं, तो इसमें पांच चीजें आप आराम से लटका सकते हो। बच्चों के कार्ड है, नेल कटर है, इन चीजों को भी हैंग करने के लिए आप आराम से इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अभी ना मेरे घर में कलर चल रहा है और ये जो बाहर की तरफ हमारा जो मिरर लगा हुआ है ना, जब भैया लोग कलर करने आए तो वो लोग क्या करते हैं कि अपने अंदाजे से स्पीड में काम करते हैं और वो देखते नहीं कि कोई चीज गंदी भी हो रही है। ऐसे ही ना ये मिरर है, अगर मैं इसे कवर नहीं करूंगी तो वो गंदा कर जाएंगे।
मेरे पास ये न्यूज़पेपर था, मैंने इसका इस्तेमाल किया और एक सेलो टेप थी। मैंने क्या किया, जल्दीबाजी में जैसे तैसे इसको कवर कर दिया, ठीक है? तो आपके घर की जो मिरर है या बाहर की तरफ़ कोई ऐसी चीज़ है, जैसे लाइट बोर्ड है तो उन्हें कवर करने के लिए आप बिल्कुल न्यूज़पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। टेप लगा लीजिएगा, बिल्कुल खुलेगा नहीं और कलर वगैरह हो रहा है तो वो चीज़ें खराब नहीं होगी, क्योंकि मैंने इस चीज़ को सच्ची में फेस किया है। भैया लोग इतनी जल्दी में होते हैं, वो इतनी फटाफट कलर करते हैं ना कि अगर कोई चीज़ गलती से छूट जाए तो वो तो गंदी होनी ही है। तो आप ना आपके घर में कलर हो रहा है तो ये मिरर है या लाइट बोर्ड है, जो भी चीज़ें हैं उन्हें पेपर से कवर कर लीजिएगा। आप यहाँ पर कोई कपड़ा वगैरह इस्तेमाल करोगे तो देखिए वो कपड़ा पूरी तरीके से खराब हो जाता है। उसकी बजाय आप न्यूज़पेपर का इस्तेमाल करें निकाल के कि देखिए जो मिरर वाला एरिया है ये किस तरीके से बचा हुआ है। आज के टाइम पे आपको हर किसी के पास मोबाइल मिल जाएगा। मोबाइल है तो साथ में पर्स भी हम रखते हैं। पर्स में हमारे बहुत सारा सामान होता है। तो देखिए ये दो चीजें हर इंसान के पास आपको मिलेगी और ये आपके पास है तो आपको मोबाइल स्टैंड की जरूरत नहीं है। इमरजेंसी में ये हैक आपके बहुत ज्यादा काम आएगा। आपके साथ मोबाइल स्टैंड नहीं है तब भी आप ये हैक को अप्लाई कर सकते हैं। आपने क्या करना है, मोबाइल कवर में से निकाल देना है। आपके पर्स को आप देखिएगा, आपको एटीएम कार्ड या कोई भी ऐसा कार्ड जरूर मिल जाएगा जो थोड़ा सा हार्ड हो। यहाँ मेरे पास एटीएम कार्ड है तो मैं इसी का यूज करके दिखा रही हूँ। आप इस तरीके से पीछे की तरफ आप इसे अटका दोगे कैमरे पे तो आप देखोगे आपका जो मोबाइल होल्डर है या मोबाइल स्टैंड है वो बन के रेडी हो चुका है। बहुत बार हमें इसकी ज़रूरत होती है और हम मोबाइल को कंटिन्यू हाथ में नहीं पकड़ पाते हैं, तब आप इस छोटे से हैक को अप्लाई कीजिए, आपका काम आसान हो जाएगा और यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा पैसा खर्च नहीं करना है। इमरजेंसी के लिए ये हैक मेरे लिए तो बेस्ट है, उम्मीद करती हूँ आपके लिए भी होगा और आप इसे अपनी लाइफ में ज़रूर अपनाएँगे। अगला यूजफुल हैक मेरा बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। ये किचन के लिए बहुत ज़रूरी है, इसे आप ज़रूर बना के रखें। आपके पास नाइफ है या ऐसा कोई टूल है, पहले उसे गर्म कर लीजिएगा। कोई सा भी बेकार एक कंटेनर ले लीजिए, उसमें ना आपको नीचे बेस में काफ़ी सारे छेद कर लेना है, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ ज़्यादा भी कर सकते हैं, मैंने कुछ ही छेद किए हैं। अब देखिए ये एक छोटा सा जो फूड कंटेनर है, इस तरह के फूड कंटेनर आपके भी घर में होंगे, इसको इस तरीके से बना के रखिए। अगर ये 20 दिन भी चलेगा ना तब भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, ठीक है। वैसे तो बहुत लॉन्ग टाइम तक चलता है, दो महीने आराम से निकल जाता है, पर पंद्रह बीस दिन भी अगर आप चला लेते हो तो आपकी सेहत को ये बहुत फायदा देगा। अब आप सोच रहे हो इससे क्या फायदा होने वाला है। देखिए किचन में सबसे ज्यादा यूज होता है किचन सिंक। हर महिला अपने किचन को साफ रखती है, पर अगर ये छोटी सी गलती करती है तो बीमारियों का कारण बिल्कुल घर में बना रहेगा। आपने क्या करना है, ये जो हमारे किचन के यूज होने वाले स्क्रबर है, इनका बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। यूज करने के बाद इसके अंदर पानी नहीं रहना चाहिए। जितना कोशिश करें, अगर आपके यहाँ किचन में धूप आता है तो इन्हें सुखाएं, अगर धूप नहीं आती है तो इस तरीके का कोई कंटेनर लें, उसमें छेद करें, इसके बाद ही इसे रखें। ये एक छोटी सी सावधानी आपकी सेहत को बहुत ज्यादा फायदा दे सकती है। अगर इसमें जर्म्स रहेंगे, कीटाणु रहेगा, पानी रहेगा तो आप जर्म्स भी एक्टिवेट रहेंगे। तो प्लीज़ कोशिश कीजिएगा कि ये जो स्क्रबर है इन्हें कवर करके रखें, इनका जितना पानी है वो स्टैंड करें। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप किचन में काम करते हैं। देख लेते हैं अगला यूजफुल हैक। आपको मैं एक कुकर दिखा रही हूँ या ऐसा कोई भी बर्तन जो कि एल्यूमिनियम का है, अगर आप उन्हें ध्यान से देखेंगे तो देखिए अंदर की तरफ से ना वो कलर बदल देता है, पीला हो जाता है। अभी आप मेरा कुकर देख सकते हो, ये अंदर की तरफ से ना इसमें कीट लग चुका है, या कह सकते हैं जो पीलापन है वो बहुत ज्यादा आ चुका है। ये बहुत वजह से हो सकता है, आलू बॉईल करने से हो सकता है, अंडा बॉईल करने से हो सकता है, या लॉन्ग टाइम इसे ना क्लीन करें तब भी ये अंदर से पीला होने लग जाता है। आपने लेना है गेहूं का आटा, आप यहाँ पे मैदा भी ले सकते हो। लेना है नहाने का साबुन, छोटा सा साबुन का टुकड़ा चलेगा। ये वेस्ट जो टुकड़े हैं इसी का मैंने इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा पानी लेना है, आप चाहें तो यहाँ विनेगर इस्तेमाल कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा पीलापन है। आप ना क्या कीजिएगा, ये जो नहाने वाला साबुन है इसको ग्रेटर से इस तरीके से ग्रेट कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि जल्दी से आपका काम हो जाएगा। ये जो नहाने वाला साबुन होता है ना, ये बहुत अच्छे से पीलापन निकालता है। एल्यूमिनियम बर्तन का पीलापन निकालने के लिए साबुन बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करता है, वो भी स्पेशल नहाने वाला साबुन। आटे के साथ आप इसे इस तरीके से स्क्रबर से स्क्रबिंग कीजिएगा। तीन मिनट का टाइम लगेगा क्योंकि ये बहुत दिन से मैंने क्लीन नहीं किया था, लगभग एक महीने से ज़्यादा हो गया था। तो ये अंदर की तरफ ना मुझे बहुत ज़्यादा गंदा लग रहा था, इच्छा हो ही नहीं रही थी कि इसे हम यूज़ करें। तो देखिए आपके घर में भी ऐसा कोई एल्यूमिनियम का बर्तन ज़रूर होगा जो कि अपना शाइन खो चुका है, बहुत ज़्यादा गंदा लगता है और यूज़ करने का मन नहीं करता है। ये ट्रिक ना आपको दिवाली पे बहुत ज़्यादा काम आएगी क्योंकि हम बर्तनों को ना डीप क्लीन करते हैं। हम डेली Cleaning तो करते ही हैं, उसके साथ ना जो इसके आसपास गंदगी है लगी हुई है उसको निकालने के लिए हमें डीप क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप इस वाले हैक को अप्लाई कीजिएगा। अभी कोई कह नहीं सकता कि ये कुकर पुराना है क्योंकि इसकी जो चमक है वो शाइन है। आप खुद जब करोगे तभी यकीन मानोगे कि हाँ ये जो गेहूं का आटा है और साबुन, ये सॉल्यूशन कितना अच्छे तरीके से काम करता है। अब बात कर लेते हैं कुकर के बेस की या कोई भी ऐसा बर्तन जो कि पीछे की तरफ से काफी ज्यादा काला है या काफी ज्यादा उसमें कीट लगा हुआ है, उसे निकालने के लिए आपने लेना है चाकू। यहाँ पर मैं ले रही हूँ डबल टेप। डबल टेप के दो छोटे छोटे टुकड़े हम करेंगे। यूज आप चाकू का कर सकते हो, चम्मच का भी कर सकते हो। मेरे हाथों का आप ध्यान से देखिएगा, डबल टेप के दो छोटे टुकड़े लिए हैं मैंने। अब चाकू के ऊपर हम इसे लगा देंगे, दोनों तरफ इस तरीके से लगा देना है। इसका पेपर अभी मत निकालिएगा। एक और चीज हमें लेना है, ये है सैंड पेपर। ये किसी भी हार्डवेयर दुकान पे आपको मिल जाएगा। मात्र पंद्रह रुपए का मैं लेकर आई थी, साल भर से ज्यादा हो चुका है और देखिए अभी भी काफी सारा बचा हुआ है। बहुत कम क्वांटिटी में ये लगता है, तो इसे आप अपने घर पे जरूर रखें।
ये आपके हार्डवेयर के सामान में भी होगा। जितनी भी जंग वाली सरफेस होती है उसको साफ करने के लिए बहुत अच्छे से काम करता है। जो हार्डवेयर का काम करते हैं वो अच्छे से जानते होंगे। तो आप ना एक छोटा सा टुकड़ा अपने घर पे रखें, कोई भी ऐसा बर्तन जिसमें काफी ज्यादा कीट है, काफी ज्यादा जंग लगा हुआ है, कोई लोहे की सरफेस हो, उसे साफ करने के लिए ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। चाकू पे इसे आप लगा लीजिएगा। मैंने चाकू इसलिए बताया है, पकड़ने में आसानी होगी और हर कोई इस तरीके को अपना सकता है। देखिए इस तरह के बर्तन में डिजाइन होती है जिसकी वजह से यहाँ काफी ज्यादा जंग, गंदगी या कीट लगा होता है। देखिए अभी दिवाली है तो हर कोई अपने घर में Cleaning कर रहा होगा। आप इसे नॉर्मल तरीके से क्लीन कीजिएगा जूना या स्क्रबर से, टाइम बहुत ज्यादा लगता है, पर अगर आप थोड़ा सा सैंड पेपर का टुकड़ा ले लेंगे तो आपका जो काम है बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा, क्योंकि इन कॉर्नर्स पे हम डेली Cleaning कर भी लें तब भी ये गंदे हो ही जाते हैं। इसी तरीके से कढ़ाई के जो हैंडल होते हैं वो भी काफी ज्यादा गंदे होते हैं। तो इस तरह के बर्तनों को इस दिवाली आप क्लीन करने का सोच रहे हो और तरीका जानना चाहते हो तो ये हैक बिल्कुल आपके लिए है। आप इस ट्रिक को अपनाइएगा, आपके जो बर्तन है चमक उठेंगे, कोई कह नहीं सकेगा कि ये डेली के बर्तन है। तो दो महीने की गैप में आप इस काम को करते हैं तब भी काम चल जाएगा। तो मेरे यहाँ जो भी गेस्ट आते हैं ना, उनमें जो महिलाएँ होती है वो स्पेशल किचन में आती है और हेल्प करती है। बहुत बार वो हमारे किचन को भी बहुत ध्यान से देखती है। तो देखिए अगर उनकी नज़र में कुछ इस तरह का बर्तन आएगा जो कि काला है, गंदा है, जिसमें कीट लगा हुआ है, वो मुँह पे तो नहीं कहेंगे, पर देखिए वो एक इम्प्रेशन होता है जो कि खराब पड़ता है कि हमारे बर्तन कितने काले हैं, कितने गंदे हैं या कितनी ज़्यादा इस पर गंदगी लगी हुई है। तो उस चीज़ को अगर आप ठीक करना चाहते हो ना तो इस हैक को अप्लाई कीजिएगा। आपका बर्तन जो डेली यूज किया जाने वाला है वो देख के कोई कह नहीं सकता कि ये खाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसकी चमक देखते ही बनेगी। बर्तनों को साफ करने के लिए इस हैक को जरूर इस्तेमाल करें। ये जो दोनों ही तरीके मैंने आपको बताए हैं ये एल्यूमिनियम बर्तन के लिए काम करते हैं। स्टील और पीतल के बर्तनों पर इसे अप्लाई ना करें। एल्यूमिनियम का अगर कोई बर्तन है तो उस पर इस हैक को जरूर ट्राई करें। देख लेते हैं अगला यूजफुल हैक। इस तरह की पॉलीथीन आपके घर में जरूर होगी, अगर है तो इसे संभाल के रखिए, ये बहुत ज्यादा काम आती है और कितने इसके इस्तेमाल है इससे जुड़ी हुई काफी सारी वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड की है। प्लीज एक बार चैनल को विजिट कीजिएगा, आपकी बहुत ज्यादा काम आएगी। हम महिलाओं को चूड़ी पहनना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। हम कहीं जाते भी हैं तो साथ में हमारे चूड़ी के सेट ले जाते हैं। बहुत बार हमारे पास बॉक्स नहीं होता है और चूड़ी जो होती है उस पर काफ़ी गहरा काम किया होता है, काफ़ी सारे नग होती है, शाइन होती है, जिसकी वजह से अगर वो टकराएगी किसी चीज़ से तो वो नग और शाइन चली जाती है। तो जो भी चूड़ी आप अपने साथ ले जा रहे हो, आपके पास कोई कंटेनर नहीं है, कोई पेपर नहीं है, तभी ये प्लास्टिक बहुत अच्छे से काम करेगी। आप इसे काट पाते हो तो ठीक है, नहीं काट पाते हो तो जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ इस तरीके से आप फोल्डिंग करेंगे तो ये बिल्कुल भी खुलेगी नहीं और जो आपकी चूड़ी है उसकी भी शाइन कम नहीं होगी। अगर नग वगैरह लगे हुए हैं तो वो भी नहीं गिरेंगे। सिंपली अगर आप घर में भी इसे रख रहे हो स्टोर करने के लिए तब भी आप इस पॉलीथीन का इस्तेमाल कर सकते हो। चाहे तो अब आप यहाँ रबड़ लगाए, नहीं भी लगाओगे तब भी ये पॉलीथीन नहीं खुलेगी।
छोटा सा हैक है, इस पॉलीथीन का भी बहुत अच्छे से इस्तेमाल हो जाएगा और जो चूड़ियाँ हम खुला रखते हैं, जिसकी वजह से इस पर डस्ट लगती है और शाइन चली जाती है, वो भी बिल्कुल नहीं होगा। देख लेते हैं अगला यूजफुल हैक। मैं अपने घर में दिवाली की Cleaning कर रही हूँ, आपको भी बताती हूँ साथ में जो भी मुझे लगता है कि बहुत काम का हैक है वो मैं आपके साथ शेयर भी करती हूँ। तो देखिए, बहुत सारी ऐसी चीज़ें मेरे घर में से निकली है जो फिलहाल में यूज़ नहीं आती है और मुझे लगता भी नहीं कि ये कहीं यूज़ आएगी भी। तो देखिए, दूसरी जगह हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेरा हस्बैंड की बाइक का एक बैग है जिसका वो इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो मैंने इसे चूड़ी रखने के लिए इस्तेमाल किया है। एल्यूमिनियम फॉइल पेपर के बीच में जो रोल आता है उसका मैंने इस्तेमाल किया है। इस तरीके से आप चूड़ी रखने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए, इस दिवाली जब आप Cleaning करोगे ना तो आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिलेगी जो लगता है कि अभी यूज़ नहीं आएगी और शायद कभी उसका इस्तेमाल हो भी ना, तो आप उसे घर के दूसरे कामों में इस्तेमाल करके देखिएगा। अभी देखिए, ये बाइक पे लगता है पर हम वो इसे इस्तेमाल करते ही नहीं है, पर इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी है कि मेरा मन नहीं किया इसे फेंकने का, तो मैंने सोचा इसको कहीं और इस्तेमाल करके देखिए। जिस तरीके से इसकी डिज़ाइन थी इसमें मैंने चूड़ी रख दी। तो आप इस तरीके से छोटे छोटे टिप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से एक और काम की चीज़ मेरे हाथ लगी है, ये आपके घर में भी ज़रूर निकलेगी इस बार आप दिवाली Cleaning करोगे तो। इस बैग की क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी, चेन भी काफ़ी अच्छे से काम कर रही थी। तो मैंने यहाँ चम्मचें रख के आपको दिखा रही हूँ। आप इसमें पेन रख सकते हो, पेंसिल रख सकते हो, बच्चों को आप इसे दे सकते हो अपना एक्स्ट्रा सामान रखने के लिए। अगर आप ट्रेवलिंग में कहीं बाहर जा रहे हो तो अपना मेकअप का जो छोटा मोटा सामान है वो भी आप इसके अंदर रख सकते हो। इस तरह के छोटे छोटे बैग अगर आपके घर से निकल रहे हैं तो इन्हें बिल्कुल ना फेंके, स्टोरेज के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। चाहे तो आप इसके ऊपर टैग भी लगा दीजिएगा कि आपने इसके अंदर क्या रखा है। अभी करवा चौथ आने वाली है, उसके बाद में दिवाली आएगी। हम महिलाएँ अभी से ही पार्लर के चक्कर काट रही हैं। अगर अभी आपके पास टाइम नहीं है या आप पैसा खर्च नहीं करना चाहते हैं तो घर बैठे आप अपने रंगत को निखार सकते हैं। कैसे? तो इसके लिए लेना है आपने शैम्पू, कोई सा भी शैम्पू आप ले सकते हो। एक चम्मच इतना शैम्पू ले लीजिएगा। मेरे पास शीशे वाला था इसलिए मैंने एक शीशे इसके अंदर डाला है। आधा चम्मच इतना कोकोनट ऑयल लेना है। कोकोनट ऑयल नहीं है तो आप यहाँ पर बादाम का तेल दे सकते हो। कॉफ़ी लेना है, कॉफ़ी भी लगभग हमने आधा चम्मच इतना ही लेना है। इसके बाद में एक और चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे, ये है मीठा सोडा। ठीक है, मीठा सोडा भी लगभग मुझे यहाँ आधा चम्मच चाहिए। मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है क्योंकि मेरे हाथों में ना काफ़ी ज़्यादा डेड सेल्स हो रहे हैं, इसलिए मैंने हल्का सा ज़्यादा लिया है। आप अगर पहली बार इसे बना रहे हो तो आधा चम्मच ही दीजिएगा। तीनों को अच्छे से मिक्स करना है। अब इसके बाद में एक और लास्ट चीज़ हम ऐड करेंगे, ये है नींबू। तो नींबू भी लगभग हमें आधा चम्मच इतना ही जूस चाहिए। इसके जो बीज है वो नहीं आने चाहिए, तो मैंने हाथों का यूज़ किया है। आप स्ट्रेनर का इस्तेमाल कीजिएगा और आधा चम्मच जूस जैसे ही आप इसके अंदर डालोगे ये रिएक्ट करना स्टार्ट कर देगा। इसके अलावा आपने कुछ एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना है, पानी बिल्कुल मत ऐड कीजिएगा। अब आपने क्या करना है, ये जो हमने चीज़ें ऐड करी है ना, इसको चम्मच से अच्छे से मिक्स करना है। अब आप देखेंगे ये बहुत अच्छे से रिएक्ट कर रहा है। अब आपके हाथ, पैर, गले जहाँ पे भी बहुत ज़्यादा गंदगी इकट्ठा है, बहुत ज़्यादा मेल है, या आप डेली स्क्रबिंग नहीं कर पाते हो हाथ पैरों को तो आप ना हफ़्ते में दो बार इस रेमेडी को अप्लाई कीजिएगा। आप देखोगे आपके हाथ पैरों के जितने भी डेड सेल्स हैं वो बहुत अच्छे से निकल जाता है। शैम्पू और जो मीठा सोडा होता है स्किन की किसी भी तरह की डेड सेल्स को निकालने के लिए बहुत अच्छे से काम करता है। तेल हमने इसलिए ऐड किया है क्योंकि हमने यहाँ मीठा सोडा ऐड किया है जो कि हमारी स्किन को रफ कर देता है। इसलिए तेल ऐड करना बहुत ज़रूरी है। नींबू जो होता है वो भी अच्छे से डेड सेल्स को निकाल देता है। तो यहाँ जो भी इंग्रेडिएंट हमने ऐड करे हैं वो बहुत अच्छे से काम करते हैं। बस आपने इसे लगाना है, हल्के हाथों से मसाज कीजिएगा, छः से सात मिनट का टाइम दीजिएगा, क्योंकि अगर डेड सेल्स बहुत ज़्यादा है तो थोड़ा सा टाइम आपको लग सकता है। पर अगर आप इसे एक बार अप्लाई कर लोगे ना तो सेकंड टाइम आपको तीन से चार मिनट का ही टाइम देना है। अगर आप स्क्रबर यूज़ करते हो तो उसका इस्तेमाल कीजिएगा। आप एक ही बार में आपको इतना ऐसा रिज़ल्ट मिलेगा कि आप अगली बार इसे करे बिना बिल्कुल भी नहीं रह पाओगे। मुझे इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। मेरी स्किन रफ है, जैसे ही ठंड स्टार्ट होती है, अभी हल्का हल्का ठंड स्टार्ट हो भी गया है, तो मेरी स्किन ना बहुत जल्दी से डेड सेल्स क्रिएट करने लग जाती है। मतलब अगर मैं चार दिन अगर अपने हाथों को केयर ना करूँ तो मेरी स्किन को मैं आराम से देख सकती हूँ कि जो डेड सेल्स है वो किस तरीके से ऊपर की तरफ़ आ रहे हैं। स्किन बहुत ज़्यादा रफ हो जाती है। ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छे से रेमेडी काम करती है। ऑयली स्किन है तब भी बहुत अच्छे से यहाँ पर मीठा सोडा और शैम्पू अपना काम करेगा। तो हाथों की डेड सेल्स को निकालने के लिए बहुत अच्छे से काम करती है। आप इसे चेहरे पर बिल्कुल गलती से अप्लाई ना करें क्योंकि मीठा सोडा और कॉफ़ी का इस्तेमाल चेहरे पर नहीं किया जाता है। नेक पे आप इसे अप्लाई कर सकते हो। पैरों के लिए भी आप इस रेमेडी को ज़रूर तैयार करें। तो इस दिवाली अपने हाथ पैरों की रंगत और गले की जो कालापन है उसे हटाने के लिए इस रेमेडी को अपने घर पे बनाइए। हंड्रेड परसेंट वर्क करती है, कोई भी इससे नुकसान नहीं होता है। बस आपने इसे चेहरे पे अप्लाई नहीं करना है। केची को जब हम कंटिन्यू यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा इसका धार खत्म हो जाता है। तो केची की धार वापस लाने के लिए आप नमक का इस्तेमाल कर सकते हो। नमक के अंदर आपने इसे इस तरीके से डालना है और यहाँ पर आपने केची को चलाना है। तीस सेकंड का टाइम बहुत होगा। जितनी स्पीड से आप इसे चलाओगे उतनी स्पीड से ये अच्छे से काम करेगी। केची की धार लगाने के लिए नमक बहुत अच्छे से काम करता है। इसके जो छोटे छोटे कण होते हैं, जब वो अच्छे से केची में टकराते हैं तो केची की जो धार होती है वो शार्प होती है, अच्छे से बन जाती है और नमक को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है। आपको ऐसा लग रहा है कि नमक खराब हो जाता है, जी बिल्कुल नमक को कोई नुकसान नहीं होता है, पर आपकी जो केची की धार है वो बढ़िया से लग जाएगी। आधे कटे हुए नींबू पर हमने लिया है थोड़ा सा मीठा सोडा। ये चीज़ अगर आप एक बार करना सीख जाओगे ना तो यकीन मानिए आप हर सरफेस से जंग निकाल सकते हो। आपने बस मीठा सोडा लेना है और नींबू लेना है। ये देख सकते हो आप केची, ये एक और केची मेरे पास जिसमें जंग आ चुका है। अब इस तरीके से जंग वाले सरफेस आपके घर में हो कोई या कोई बर्तन हो या कोई भी ऐसी जगह जहाँ पर जंग लगा हुआ है, उसे निकालने के लिए ये नींबू और थोड़ा सा मीठा सोडा बहुत अच्छे से काम करता है। बस आपने इस तरीके से लगाना है। फ्यू ऑफ़ सेकेंड यानी कि थर्टी फिफ्टी सेकेंड के आसपास आपने टाइम देना है, छोड़ दीजिएगा। उसके बाद में हल्के हाथों से बस आपने नींबू से स्क्रबिंग करनी है। जितना भी जंग लगा हुआ है बहुत आसानी से निकल जाता है। जंग निकालने के लिए सबसे बेस्ट है। अगर लोहे की कढ़ाई है या लोहे का तवा है तभी बहुत अच्छे से काम करेगा।
अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा जंग है तो थोड़ा सा नमक भी आप ऐड कर सकते हो, बट मीठा सोडा और जो नींबू होता है ये भी बहुत अच्छे से सरफेस पे से जंग निकालने के लिए काम करता है। आपके सामने ही मैंने करके दिखाया है, बस हल्के हल्के से आपने यहाँ पर स्क्रबिंग करना है। देखिए ये जो केची होती है पानी से धोने के बाद हम ऐसे ही रख देते हैं जिसकी वजह से इस पे जंग आता है। तो कोशिश कीजिएगा अगर आप किचन में कैंची का इस्तेमाल कर रहे हैं और अगर आप इसे धोते हैं तो एक छोटी सी सावधानी रखें, नहीं तो ये जो जंग है बार बार आएगा। आप सावधानी ये रखनी है, जैसे कि मैंने अभी इसे क्लीन किया है, क्लीन करने के बाद मैं इसे पानी से धोऊँगी, इसके बाद में अच्छे कपड़े से इसको सुखाना है। सुखाना बहुत ज़रूरी है, अगर ये गीला रहेगा तो जंग भी लग जाएगी। इसके बाद में इसमें ऑयलिंग करना बहुत ज़रूरी है। किचन में कोई मशीन वाला तेल तो नहीं होता है, पर हाँ सरसों का तेल आपको आराम से मिल जाएगा। तीन से चार ड्रॉप आप केची के ऊपर डाल लीजिएगा। केची को अच्छे से चलाएँगे, अब आप देखोगे जो केची है वो अच्छे से काम तो करती है, इस पे जंग भी नहीं लगेगा। केची को रखने का ये सही तरीका है। तो अगर आप भी किचन में इस्तेमाल करते हो केची को तो इस तरीके से इसको यूज़ करें। मिलते हैं अगली यूजफुल वीडियो में जो आपके घर और किचन के काम को आसान करे। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।